दोस्तों, एप्लीकेशन बनवाने से पहले ऐसे दस सवाल आपके मन में ज़रूर आते होंगे जिनके बारे में आज मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला सवाल आपके मन में ये आता होगा कि क्या फ्री एप्लीकेशंस में ज़्यादा पैसा कमाया जा सकता है। फ्री एप्लीकेशन से मेरा मतलब है ये कि आप सभी को पता है एप्लीकेशन जब हम बनाते हैं या कोई भी बड़ी कंपनी जब एप्लीकेशन बनाती है तो वो इसलिए नहीं बनाती है कि वो अपने एप्लीकेशन के अंदर एडवर्टीजमेंट के थ्रू अर्न कर सके, वो इसलिए बनाती है ताकि उस एप्लीकेशन के अंदर उनका जो ऐप बन रहा है उसके अंदर वो ऐसे टूल्स को प्रीमियम रखे जिसकी वजह से वो अर्न कर सके। एग्जाम्पल के तौर पे पिक्सार्ट, अगर आप पिक्सार्ट यूज़ करते होगे तो उसके कुछ ऐसे फिल्टर्स होते हैं जो प्रीमियम रहते हैं और वही प्रीमियम जो फिल्टर्स रहते हैं जिनकी वजह से कंपनी को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो ज़्यादातर कंपनियां यही मोटिव लेके एप्लीकेशन को क्रिएट करती है, एप्लीकेशन बनवाती है और प्ले स्टोर पे अपलोड करती है। पर ये एक अलग पार्ट है, अगर आप प्रोफेशनल नहीं हो, अगर आप लोग इनके अगर आप लोगों को ज़्यादा इन सब के बारे में पता नहीं है तो मतलब इससे पहले आपके मन में ये सवाल आता होगा कि क्या हम फ्री एप्लीकेशन बनवा के प्ले स्टोर पे डाल के अर्निंग कर सकते हैं। फ्री एप्लीकेशन से मेरा मतलब ये है कि अगर आप डेवलपर हो तो आप फ्री में बनवा पाओगे, हालांकि बनवाने के लिए आपको डेवलपर के पास जाना ही पड़ेगा, मोबाइल ऐप डेवलपर के पास। तो फ्री एप्लीकेशन अगर आप खुद से बना लेते हो तो यस आप उससे अर्न कर पाओगे, बट it's depend कि आपका एप्लीकेशन कौन सी कैटेगरी का है और आप अपने और आप अपने एप्लीकेशन में मतलब क्या क्या वे डाल रहे हो अर्निंग करने का। वैसे ज़्यादातर थ्री वे ज़्यादा यूज़ होते हैं। फर्स्ट होता है उसके अंदर एडवर्टीजमेंट, यानी कि आप गूगल के एडमॉब के एड्स डाल रहे हो। सेकंड फेसबुक के एड्स डाल रहे हो। थर्ड अदर एड्स नेटवर्क जो होते हैं, ठीक है, ये एक्चुअली मैंने एडवर्टीजमेंट के अंदर बता दिया। सेकंड वे होता है आप स्पॉन्सरशिप वगैरह ले सकते हो कंपनी से, या अगर आपके एप्लीकेशन पे ज़्यादा डाउनलोड्स हैं तो आप किसी अदर एप्लीकेशन का मार्केटिंग आप अपने एप्लीकेशन में करके उनसे कुछ पे मतलब उनसे पैसे लेके उनकी ब्रांडिंग कर सकते हो, आप ऐसा कह सकते हो। तीसरा वे है कि आप रेफरल मार्केटिंग उसके अंदर कर सकते हो। रेफरल मार्केटिंग से भी आपके एप्लीकेशन को ज़्यादा फायदा होगा, डाउनलोड्स भी ज़्यादा आएंगे, भले ही पॉइंट्स आप पे अपने यूजर्स को पे कर रहे हो लेकिन आपको ज़्यादा फायदा होगा। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन रहता है कि आप फ्री एप्लीकेशंस मतलब जो एप्लीकेशंस रहते हैं, जो फ्री एप्लीकेशंस रहते हैं या फिर आपने बनवा लिया जो प्ले स्टोर पर आप डाल रहे हो, मतलब जो आपके यूजर्स रहेंगे उनको आ, कुछ अमाउंट पे नहीं करना पड़ेगा, एक तरह से फ्री एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर पे डाल रहे हो तो उससे आप कितना अर्न कर पाओगे। ये वेज थे एक्चुअली, कितना अर्न कर पाओगे मैं बाद में बताऊंगा, बट ये वेज थे अर्निंग करने के। और दूसरा क्वेश्चन रहता है आपका कि कौन से एप्लीकेशन ज़्यादा प्रॉफिटेबल होते हैं। मतलब ऑब्वियसली अगर आप सोच रहे हो एप्लीकेशन बनवाने के बारे में तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक्चुअली कि आप उस टाइम ज़रूर ये सोचोगे कि कौन से एप्लीकेशन को मैं बनवाऊँ और कौन सा सबसे ज़्यादा Profitable App होता है ऐप इंडस्ट्री में। तो दोस्तों मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से, और अगर आप गूगल पे भी सर्च करोगे तो आपको ये ज़रूर समझने को मिलेगा कि सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिटेबल ऐप्स रहते हैं वो फर्स्ट एक तो वीडियो स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन जो, जो सबसे ज़्यादा इस टाइम चल रहा है, ठीक है। सेकंड म्यूजिक एप्लीकेशन भी इस टाइम ज़्यादा चल रहे हैं क्योंकि ज़्यादातर लोग इंगेज होते हैं म्यूजिक और वीडियो सुनना, वीडियोस देखना और म्यूजिक सुनना ये सबको पसंद होता है, बच्चे बड़े बूढ़े जवान सबको पसंद होता है।
और थर्ड जो कैटेगरी मुझे लगती है जिसमें बहुत ज़्यादा अर्निंग है, that is e commerce application. तो ये तीन कैटेगरी के एप्लीकेशन जो रहते हैं जिसमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट है। अब आप खुद चूज कर लो। देखो वीडियो स्ट्रीमिंग में कैटेगरी मतलब वीडियो स्ट्रीमिंग में सब कैटेगरीज बहुत सारी आती हैं, ओ टी टी प्लेटफॉर्म से वीडियो स्टेटस एप्लीकेशंस हो गए, और भी बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे कैटेगरीज आते हैं जिन जो जिसके लिए आपको पहले सोचना पड़ेगा एंड सर्च करना पड़ेगा प्ले स्टोर पर कि उसका कंपटीशन कितना है मार्केट में। ओके, एंड म्यूजिक का भी मैंने आपको बता दिया, म्यूजिक के लिए भी सेम आप फॉलो कर सकते हैं। ई कॉमर्स एप्लीकेशन आपके एरिया में सबसे ज़्यादा क्या सेल करता है, आप उस एरिया से हट के दूसरे एरिया में अगर सेल करना चाहते हो तो वो आपके लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा। तीसरा क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है और जो जब आप एप्लीकेशन बनवाने जाओगे तो ज़रूर आपके दिमाग में आएगा दैट uh, कि प्ले स्टोर पे जब आप एप्लीकेशन को डालते हो तो आपको गूगल कितना पे करता है। मतलब अगर आपने प्ले स्टोर पे आप, आ, आपको पता होगा एडमॉब पे भी अगर आप अपने एप्लीकेशन में एडमॉब के भी ऐड लगाते हो तो हंड्रेड परसेंट आपको गूगल पे नहीं करता है, सेवेंटी परसेंट आपको देता है, थर्टी परसेंट वो अपने पास रखता है। वैसे ही गूगल पे गूगल प्ले स्टोर पे अगर आप अपने एप्लीकेशन को पेड भी डालते हो, एग्जाम्पल के तौर पे काइन मास्टर अगर आप यूज़ करते होंगे, काइन मास्टर में अगर आपने उनका सब्सक्रिप्शन पैक लिया होगा टू फोर्टी नाइन का होगा, ठीक है, तो जो भी एक एप्लीकेशन के अंदर जो सब्सक्रिप्शन आप पैक लेते हो उसका सेवेंटी परसेंट जिसने एप्लीकेशन बनाया होता है उसके पास जाता है, थर्टी परसेंट का जो अमाउंट रहता है वो गूगल कट कर लेता है। तो आप भी कभी भविष्य में एप्लीकेशन बनाते हो पेड एप्लीकेशन तो सेवेंटी परसेंट ही आपको मिलेगा, थर्टी परसेंट गूगल अपने पास रखता है। अभी तक तो ऐसे ही है, जब आप मेरा वीडियो देख रहे हो, मे भी हो सकता है कि आगे चल के गूगल थर्टी परसेंट की जगह फोर्टी परसेंट कर दे, फिफ्टी परसेंट कर दे, it's depend कि वो कब बढ़ाए। अभी जब तक आप मेरा वीडियो देख रहे हो अभी वो थर्टी परसेंट ही कट करता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप सबसे ज़्यादा सोचते होंगे, मुझे लगता है ऐसा कि आ, क्या एप्लीकेशन से बहुत ज़्यादा अर्न किया जा सकता है? यस, बिल्कुल एप्लीकेशन से बहुत ज़्यादा अर्न किया जा सकता है, but depend on your application कि आपका एप्लीकेशन कैसा है और उस एप्लीकेशन का कंपटीशन कितना है मार्केट में, आपका एप्लीकेशन कौन से टेक्नोलॉजी में बना हुआ है और आपने अपने एप्लीकेशन में कौन कौन से वेज रखे हुए हैं अर्निंग करने के। तो ये अगर चार तरीकों को पूरे अच्छे तरीके से आप फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आप अपने एप्लीकेशन से बहुत ज़्यादा अर्न कर पाओगे। फर्स्ट, जैसे मैंने आपको बताया, देखिए जो आपका एप्लीकेशन रहता है उसमें टेक्नोलॉजी, उसमें आप अर्निंग करने का वे और उसका जो कंपटीशन है इस टाइम मार्केट में कितना है, ये सब पे अगर आप अच्छे से फोकस करोगे, जो मैंने जो इस वीडियो में पॉइंट्स बता रहा हूँ प्लीज़ आप नोट कर लीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो इन सब चीज़ों की इन सब चीज़ों पर आप जब ध्यान दोगे तो ईजिली आप अर्न कर पाओगे। ओके, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक डेवलपर, ऑब्वियसली आप जब मतलब जब आप किसी अदर के कोई किसी बिजनेस पर्सन को देखते हो या फिर किसी अच्छे एप्लीकेशन को देखते हो, जब आप एप्लीकेशन बनाने के बारे में सोचते हो और उस टाइम आप किसी अदर एप्लीकेशन को देखते हो तो आपके मन में ये सवाल जरूर आता होगा कि वो सामने वाला जो एप्लीकेशन डेवलपर है वो कितना अर्न करता होगा। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप ये भी सोचते हो कि एक डेवलपर कितना अर्न करता है। दोस्तों सीरियसली बताऊं, डेवलपर्स एप्लीकेशन से ज़्यादा जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है वो एप्लीकेशन बना के प्रोवाइड करके मतलब अपने ही बिजनेस को स्टेब्लिश करने में ज़्यादा फोकस करते हैं, वहाँ से वो ज़्यादा अर्न करते हैं। कि मेरा एक्सपीरियंस एक्चुअली, क्योंकि डेवलपर कभी फोकस ये नहीं करेगा कि वो अपना खुद का एप्लीकेशन बना के प्ले स्टोर पर डाल दे, क्योंकि जब वो प्ले स्टोर पे डालेगा तो उसके पीछे मतलब you know वो कोडिंग, जो कोडिंग पार्ट रहता है वो फिर दिमाग से हट जाता है। अगर आपका एक एप्लीकेशन भी, एक, अगर आप एक डेवलपर अगर आपने एक एप्लीकेशन भी प्ले स्टोर पे डाल दिया तो उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें आती हैं, उसकी मार्केटिंग, फिर उसके बाद में उस पर यूजर्स को एक्टिव रखना, उसके अंदर अच्छे कंटेंट डालना, कंपटीशन मार्केट में कितना, उस हिसाब से अपने एप्लीकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छा देना, मतलब बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं जिसकी वजह से डेवलपर इन सब चीज़ों पर फोकस ना करके वो अपने कोडिंग के पार्ट पर ज़्यादा फोकस करता है और जो उनके क्लाइंट्स हैं उन पे ज़्यादा फोकस करता है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा एप्लीकेशन बिल्ड कर सके, मतलब अच्छी अर्निंग वो वहीं से कर लेता है। तो इन सब चीज़ों के पीछे डेवलपर ज़्यादा नहीं भागते हैं, मतलब भागते हैं ऐसी बात नहीं है, इवन सब अपना अपना एक एप्लीकेशन बना के स्टार्टिंग में प्ले स्टोर पे डालते हैं, पर ज़्यादा अर्न नहीं कर पाते यहाँ से, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से। अब बाकी आपका क्या एक्सपीरियंस है डेवलपर्स के लिए, आप क्या सोचते हो, आप वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि आ, सबसे मतलब ऑब्वियसली अगर आप एप्लीकेशन बनवाने के बारे में सोच रहे हो तो आप ये भी ज़रूर सोचोगे कि हम प्ले स्टोर के लिए एप्लीकेशन बनवाएं या फिर हम एप्पल स्टोर के लिए एप्लीकेशन बनवाएं। दोस्तों आप सभी को पता है कि ज़्यादातर लोग ऑब्वियसली अभी हुआई की बात अगर अलग की जाए तो एंड्रॉयड यूज़ करते हैं या फिर आईओएस यूज़ करते हैं। तो एक क्वेश्चन और होगा आपके मन में कि आप अगर एप्लीकेशन बनवा रहे हो तो आप कौन से प्लेटफॉर्म के लिए एप्लीकेशन बनवाओगे, गूगल प्ले स्टोर के लिए या फिर आईओएस के लिए। दोस्तों अगर अर्निंग की बात करो तो ऑब्वियसली आईओएस अगर आप ऐप बनवाते हो तो यहाँ पे आप ज़्यादा अर्न कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पे अगर आप अपने एप्लीकेशन को प्रीमियम रखते हो तो ज़्यादातर यूजर्स आपके यहाँ से मतलब आपके एप्लीकेशन को बाय करेंगे। लेकिन अगर गूगल प्ले स्टोर की बात की जाए तो गूगल प्ले स्टोर में ज़्यादातर यूजर्स ये सोचते हैं कि हमें यहाँ से फ्री ऐप मिल जाए, तो यहाँ पे अर्निंग तो कम होगी लेकिन यूजर्स बहुत ज़्यादा आपको मिल जाएंगे यहाँ पे, ठीक है, अगर अर्निंग की बात की जाए तो। अब बात करते हैं कि मतलब ज़्यादा इन दोनों प्लेटफॉर्म में से एप्लीकेशन बनाना कि ज़्यादा बेस्ट कौन सा रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से ज़्यादा बेस्ट रहेगा गूगल पे अगर आप स्टार्ट कर रहे, गूगल प्ले स्टोर पे अगर आप अपने एप्लीकेशन को स्टार्टिंग में डालोगे तो वो इसलिए क्योंकि एक तो आपको इसके लिए डेवलपर्स ईजिली मिल जाएंगे अगर आप डेवलपर नहीं हो तो। दूसरा यहाँ पे यूजर्स जो है ज़्यादा, आप सभी को पता होगा आईओएस यूजर कम है एंड गूगल के एंड्रॉयड यूजर बहुत ज़्यादा है, इंडिया में तो सच में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे अपने एप्लीकेशन को डालते हो तो यहाँ पे आपको यूजर्स बहुत ज़्यादा मिल जाएंगे और दूसरा डेवलपर भी आपको जल्दी मिलेगा इसका। तीसरा कि ये जो अब जब आप प्ले स्टोर पर डालते हो एप्लीकेशन को तो वहाँ पे ट्वेंटी फाइव डॉलर चार्ज करता है गूगल प्ले स्टोर, जबकि आईओएस में हंड्रेड डॉलर। तो ये भी फ़र्क पड़ता है कहीं ना कहीं, आपको ये महंगा पड़ेगा। हाँ अर्निंग आप ज़्यादा कर पाओगे पर यहाँ पे यूजर्स भी कम है। अगर आप ऐसा सोच के देखो कि अगर आप गूगल प्ले स्टोर के लिए फर्स्ट एप्लीकेशन बना लेते हो और वहाँ पर आपका अच्छा खासा यूजर्स मतलब स्ट्रांग हो गए वहाँ पे, तो उनको माइग्रेट भी किया जा सकता है उस एप्लीकेशन के लिए, या फिर अच्छा कंटेंट होगा तो ऑब्वियसली वो शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स को। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जब आप एप्लीकेशन बनवाने जाते हो तो जो आपके माइंड में आता है। I hope दोस्तों ये मतलब जो क्वेश्चंस आते होंगे उनको मैंने इस वीडियो में सॉल्व करने की कोशिश की है, बताने की कोशिश की है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।